आज की इस वुडियो में हम बात करेंगे दुनिया का सबसे बड़ा नसा यानि की PUBG के बारे में PUBG को लेकि बहुत सारे इलेसंसिप खराब होते हैं, बहुत सारे माता पीताओं बच्चों में जगड़ा होते हैं तो आज की इस वुडियो में आपको बताऊंगा कि क्या PUBG खेलने से आपका जिन्दगी खराब हो सकता है या नहीं हो सकता है आप जीतने भी लोगों को जानते हैं जो लोग PUBG बहुत ज़ादा खेलते हैं या जो लोग मुवाइल का इस्तमाल बहुत ज़ादा गएदे हैं उनको ये वीडियो जयू सेंड कीजिए आगे उनका जिन्दगी उसका फैसला है कि उसको क्या करना है सबसे पहले मैं यहाँ पर एक बात के लिए करना चाहूँगा आज की डेट में मैं बहुत देखता हूँ बहुत सुनता हूँ कि बहुत साहे माता पिता बच्चों से दिन भाय बोलते रहते हैं इतना मोबाईल मत चलाओ जिन्दगी खराब हो जाएगा यह खराब हो जाएगा वो खराब हो जाएगा तो सबसे पहले मैं एक बात का जवाब आप लोग दीजिए आज तो मोबाईल आया है चायपास साल 6 साल से PUBG आया है डेट 2 साल से इससे पहले जब PUBG या मोबाईल नहीं था तो क्या सब इंसान का जिन्दगी बिल्कुल सही था इसका जवाब है नहीं आप लोगों को यह समझना होगा कि जिन्दगी खराब कब होता है क्यों होता है जिन्दगी किसी भी व्यक्तिक अब तब खराब हो जाता है जब वो कुछ करना चा रहा है लेकिन कर रही नहीं पा रहा है तब जाके जिन्दगी खराब हो जाता है आप लोग समझेंगे ने इस से तेम आपको थोड़ा सा एक्सांपल देता हूँ क्या होता है कि जब आपका एस थोड़ा सा कम होता है 20 साल, 25 साल, 30 साल, इंसान उतना जदा tension या pace नहीं लेता है, मस्ती करता है, time pass करता है, enjoy करता है, लेकिन जब उसका उमर थोड़ा हो जाता है, जब उसकी जिन्दगे में बुरा time आता है, पैसा का कमी आता है, या माल लेजे जब उसका बेटा-बेटी का स्कूल का फीज देना है, घर का खर्चा चलाना है, तब इंसान खुश से responsible होता है, जिमेबार होता है, और काम करना सुरू कर देता है, अपने बच्चों के लिए, अपने family के लिए, अब उस टाइम जो इंसान के अंदर गुन है, quality है, वो सुभा से लेकर राद तक महनत भी करना चाहते है, लेकिन उनको कोई काम आता ही नहीं है, उनके अंदर गुन और स्किल का कमी है, उन लोगों को महनत करने के बाद भी इतना पैसा का इंतिजाम नहीं कर पाते है, कि अपना खाना पीना ठीक से खा सके, कपड़ा, टीवी, करना, ये दोनों में बहुत फड़क होता है, टाइम पास तब होता है, जब हम पोई जगा पर जाके टाइम पास कर गया है, जिससे हमको मजा मिल गहा है, माल लीजी एक बच्चा दिन हमें 8-9 खंट टीवी देखता है, तो आप लोग बोलेंगे कि ये टाइम पास कर गहा है हाँ टाइम पास कर गहा है, लेकिन वो टाइम पास से उसको खुद को मजा मिल गहा है, इंचोय कर गहा है, वो जो भी टीवी में काटून या गाना देख रहा है, इससे उसको अच्छा लग रहा है, लेकिन टाइम वेस्ट करना उसको बोलते हैं जब इंसान कुछ भी नहीं कर गहा है ना ही enjoy कर गहा है ना ही कोई ने अच्छी सीख रहा है ना ही किसी का मदद कर गहा है मतलब कि ओ दो घंटा तिन हंटा में कुछ ने किया nothing इसको बोलते है time waste कर देना और ऐसे ही लोगों का जिन्दगी बड़बाद होता है ना कि उन लोगों का जिन्दगी जो लोग time pass करते है वीडियो खतम उने से पहले मैं आपको एक बात और कहना चाहूँगा आप जाके research करके देख लीजिए अपने area में पता लगा दीजिए दुनिया में ऐसा बहुत सारा इंसान है जो लोग 30 या 25 की उमय तक जादा काम्याब नहीं थे जादा अच्छा काम नहीं करते थे लेकिन जब उन्होंने काम करना सुरू किया तो बहुत अच्छे से काम किया अपना घर्चा पाने भी निकाला अपना family भी पाला और एक अच चाहते हैं कि आपका बच्छा का जिंदगी खराब ना हो कोई माता पीता भी में वीडियो देख रहे हैं तो आपको अपने अंदर आपने बच्छों के अंदर गुन यानि की स्किल पैदा करना चाहिए इसकिल पैदा करके आप छोड़ दीजिए आपको इतना विश्वास ह बुरा चाहिए कि हाँ मिया बेटा मिया बेटी के अंतर इतना क्वालिटी है कि अचानक कभी इसके जिंदगी में बुरा टाइम आएगा तो पैसा कैसे कमाना है कौन सा काम करना चाहिए इतना इसको हम सिखा के मर गहे हैं हमको कोई टेंसन का बात नहीं है आज के इस वीडि क्वाली आ laughing